पाँच मिनट में बनाइए बहुत ही स्वादिष्ट सर्दियों की खास रेसिपी mungfali ke laddu, जो कि बच्चे हो या बड़े सबको बहुत पसंद आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। mungfali ke laddu बनाने के लिए मैंने एक कटोरी मूंगफली के दाने लिए हैं। ये कच्चे दाने हैं। अगर आपके पास बिना छिलके वाले रोस्टेड पीनट हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। तो ये कच्चे दाने हैं तो सबसे पहले हमें इनका छिलका हटाना है। तो हम क्या करेंगे कि इन्हें एक पैन में डालेंगे और लो मीडियम फ्लेम में इन्हें तब तक भूनेंगे जब तक कि ये अच्छे से भुन नहीं जाते हैं, इनकी ऊपर की स्किन हल्की सी डार्क नहीं हो जाती है। ये देखिए, दानों को हमने तीन चार मिनट तक अच्छे से भून लिया है। अगर आपके पास भुने हुए बिना छिलके वाले दाने हैं तो इस रेसिपी को आप तीन चार मिनट में ही बना के रेडी कर सकते हैं। तो दानों को हमने एक थाली में निकाल लिया है भूनने के बाद। इसके बाद हम इन्हें थोड़ा ठंडा होने देंगे। इसके बाद इस तरह से हाथ से मसल मसल करके हमें इसका छिलका निकाल देना है। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर दानों के छिलके निकाल दिए हैं, थोड़े बहुत रह गए हैं तो कोई बात नहीं, रेसिपी में टेस्ट में कोई भी अंतर नहीं आएगा। अब उसी पैन में जितने हमने मूंगफली के दाने लिए थे उसी कटोरी से नाप के हमने एक कटोरी गुड़ लिया है, या फिर आप थोड़ा सा कम ज़्यादा अपने स्वाद के अनुसार भी कर सकते हैं। अब हमें इसे बिना पानी के ही मेल्ट होने देना है। तो इस तरह से बीच-बीच में इसे चलाते रहिए, पानी नहीं डालना है बिल्कुल भी। और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच देसी घी, या फिर आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं, बट घी से ये जो लड्डू बनेंगे उनका टेस्ट ज़्यादा अच्छा होता है। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि गुड़ जो है वो मेल्ट होने लगेगा और अभी आप देख पा रहे होंगे गुड़ हमारा काफ़ी हद तक मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसे पूरी तरह से मेल्ट होने देंगे, फ्लेम को लो मीडियम के बीच में रखेंगे। अभी आप देख पा रहे होंगे कि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो अब हम चेक करेंगे कि ये लड्डू बनाने के लिए परफेक्ट है या नहीं। फ्लेम को लो ही रखना है। तो पानी में इस तरह से डाल के देखेंगे और जब हाथ से ये बंधने लगे, जमने लगे थोड़ा सा, तब आपको इसमें मूंगफली के ये दाने डाल देना है और फटाफट आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ध्यान रखें ये काम आपको बहुत फास्ट करना होता है। तो इस तरह से इसे बढ़िया से मिला लीजिए। तो ये देखिए हमने इसे मिला लिया है और अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। तो थोड़ा ठंडा हो जाने दीजिएगा तभी लड्डू बनाएगा, क्योंकि ये बहुत गर्म होता है, इससे आपके हाथ जल सकते हैं। हाथों में आपको तेल या घी नहीं लगाना है, थोड़ा सा पानी लगा लीजिए हल्का सा। और इसके बाद इस तरह से हम इसके छोटे-छोटे लड्डू बना लेंगे। लड्डू आप अपनी पसंद के हिसाब से छोटे बड़े कर सकते हैं। ये देखिए, अगर आपको थोड़े से सॉफ्ट लड्डू पसंद हैं तो गुड़ की जो सिरप बनाया है उसे थोड़ा सा नरम ही रखिएगा। अगर आपको कड़क लड्डू पसंद है तो चाशनी को थोड़ा सा टाइट हो जाने दीजिएगा। और ये लीजिए हमारे बहुत ही स्वादिष्ट मूंगफली और गुड़ के लड्डू बन के तैयार हैं। फटाफट बन जाते हैं। आप भी बनाइएगा और रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा।